तो सभी विपक्षी पार्टियों को लखीमपूर खीरी जाने की इजाज़त मिल गई है लखीमपूर खीरी मामले में कई लोगों पर आपाई आर हुई है प्रिशासन उनकेसारों के बीच सहमती बन गई है म्रत्कों के आशुतों को 45-45 लाग रुपाए और सरकारी नौकरी देने का आशुवासन दिया गया है तो गायलों को 10-10 लाग आर्थिक मदद के तौर पर दिये जाने की पेशकश कर दी गई है इसके बाद भी लखीमपूर की सियासत थमने का नाम नहीं ले रही क्योंकि विपक्ष अपनी आवास को बुलंद के हुए है तो लखीमपूर खीरी में हुई 8 लोगों की मौत के बाद सियासत के बड़े चहरे लखीमपूर जाना चाह रहे है लखनों में हर्ताल के बाद अखिलेश तो घर चले गए लेकिन प्रियंका गांधी को पुलिस ने शान्ती भंग करने दारा 144 के उलंगन करने के मामले में गिरफतार कर लिया है लखीमपूर खीरी को लेकर जारी के गए राहूर के बयान के बाद बीजेपी प्रवक्ता समित पात्रा ने भी प्रेस कॉन्फरेंस की और राहूल गांधी को आड़े हातों ले डाला तो समित पात्रा ने का है कि लखीमपूर में जो हुआ वो दुखत है राहूल गांधी लेकिन ब्रमपला रहे है क्योंकि वो हमेशा गैर जिम्मधाराना रविया दिखाते है और यहां भी वो इस तरह से अपने सरवये को जाहर कर रहे है दुगत गटनाओं पर राजनीती ना हो राहूल गांधी का रविया गैर जिम्मधाराना है तो इसके ठीक बात दिली के सिमकेज रिवाल ने प्रेस कांफरेंस की और कहा कि हत्यारों को बचाया जा रहा है लखीमपूर में ऐसा क्या है जो छिपाया जा रहा है तो आज इसी पर हम चर्चा के शिर्वात करेंगे और सियासत का नया अड़ा अखिर लखीमपूर क्यों बन गया है लेकिन उसे पहले आपको सुनाते हैं कि क्या कुछ कहा है राजनेताओंने क्या कुछ प्रतिक्रिया इस सामने आ रहे है जैसे अभी आपने बोला ये राजनेती हो रही है दीकि हमारा काम ओपिजिशन का काम प्रेशर बनाने का होता है जब हम प्रेशर बनाते हैं तब वहाँ पे कारवाई होती है हात्रस में हमने प्रेशर बनाया तब जाके कारवाई हुई सरकार चाहती है कि हम इस मुद्दे को उठाए ना प्रेशर ना बनाए कि जुन्होंने मर्डर किया वो भाग के निकल जाए अगर हातरस में हम गए नहीं होते वहाँ पे जिसने जिन्होंने बलतकार किया था वो सब स्कॉट फ्री निकल जाते अगर हमने उससे पहले उनके MLA के बारे में नहीं बोला हो तो बाग चे निकल जाते तो इसलिए हम दबाव डाल रहे हैं हम दबाव क्यों डाल रहे हैं क्योंकि किसानों के साथ गलत काम किया गया है और मुझे लगता है कि हम सब की चाहे हम राजनेतिक दल के चाहे हम किसी संस्था के सदस्य क्यों न हो हमारा मुख्य करतव यह होता है कि जब एक निस्पक्ष जांच होना हो या निस्पक्ष जांच चल रही हो उस समय हम गैर जिम्मेदाराना टिपणी बयान या इस प्रकार के बयान बाजी ना करे जिससे पक्षपा तो होता हो जिससे नियाए नहीं होता आज दुख के साथ मुझे करना कहना पड़ रहा है कि राहुल गांधी जी ने पुनह वही किया जो राहुल गांधी हर बार करते हैं गैर जिम्मेदाराना रविया इर्रेस्पॉंसिबिलिटी इर्रेस्पॉंसिबिलिटी हैस बिकाम दे सेकेंड नेम आफ मिस्टर राहुल गांधी हर जिके यही बात हो रही है सब लोग कह रहे हैं कि पूरा सिस्टम उन निर्दोश किसानों के हत्यारों को बचाने की कोशिश कर रहा है मैं उसी संबंध में देश के लोगों की और से आप से आज बात करना चाहता हूँ अभी तक हत्यारों को गिरफतार क्यों नहीं किया गया आफिर क्या मजबूरी है उन्हें क्यूं बचाया जा रहा है हत्यारों ने दिन धहाडे इतनी भीड के सामने किसानों को अपनी गाड़ी से कुचल दिया और फिर भी अभी तक हत्यारों की गिर्फतारी नहीं हुई है उन्हें क्यूं बचाया जा रहा है सरयाम इतनी भीड के सामने कोई इतने लोगों को रौधते हुए निकल जाए और पूरा सिस्टम उस हत्यारे के सामने नत्मस तक होके घुटने टेक के उसे बचाने में लग जाए ऐसा तो हिंदी फिल्मों में देखा करते थे योगी सरकार प्रतिबद है कि सच सामने आएगा और लेकर आएंगे और जो भी दोशी है चाहे वो राजा हो या रंग उसके साथ वही सलू किया जाएगा जो कानून कहता है इसलिए ये जो घटना है इसके लिए दुख है लेकिन कानून अपना कार्य करेगा और विपक्ष का जो रवय्या है वो एक नकारात्मक रवय्या दिखा रहे है इस समवेदन शील माहोल में इस समवेदन शील मुद्दे के उपर तो आपने तमाम राजनेताओं की प्रतिकरिया सुनी और कोई लोगतंत्र की दुहाई दे रहा है तो कोई आरोप लगा रहा है ब्रहम पहलाने का लेकिन आखर सियासत का नया अड़ा लखीम पूरखीरी क्यों बन गया है आज इसी के इर्दगीर सवाल जवाब होंगे और इस चर्चा में शामिल होने के लिए हमारे साथ BGP प्रवक्ता अश्वनी शाही जी होंगे अजये और उड़ा प्रवक्ता कॉंग्रिस संजीव कोशिक वर्ष्ट पत्रकार हमारे साथ इस चर्चा में शामल हो गया है आप तीनों का ही बहुत बहुत स्वागत है सबसे पहले तो इस चर्चा में शामल होने के लिए और अजे जी चर्चा की शर्वात में आपी से करना चाहूंगी क्योंकि जिस तरह से पूरी घटना घटी लखीमपूर कीरी में जब प्रशासन और पीडितों के बीच समझोता हो गया है तो ये हालात आखिर क्यों विपक्ष क्या चाहता है और अब तो इजाज़त भी मिल गई आपको आशिमा जी जी विपक्ष चाहता है कि उचित कारवाई हो और ये हुआ क्यों विपक्ष पूछना चाहता है क्या प्रशातन फेला उस्तरपरदेश का किस प्रकार से प्रशातन और महा का शातन जैसे आपने पीछे देखा होगा कि गोरखपुर के अंदर की विपारी की हत्या होगे कानपुर के विपारी की तो कहीं न कहीं अंकुछ लगता है आशिमा जी सरकार का फेलियर है ये और जहां जिस परकार से गारी दिखाएगी बीटियो में रोंगती चलेगी किसानों को उनकिसानों को मारती चली गई यह कहा करने आये है यह रिराजिती भी नहीं है यह इतना गंदा मामला है आशिमा जी यह इतना निंदनी है इसकी जित्ती भी निंदा कीजा उतनी ही कम है जी बिल्कुल एश्विनी जी आप क्या कहेंगे अज्जी जी कि इस बात का पेलियोर बता रहे हैं सरकार का असिमा जी कांगरेश से लोर बताएगी बताएगी जी तो कि कांगरेश में एक भवी से बकता है जो बड़े भारी जो तिसाचारे हैं इनके पूर्वध्यक्ष राहूल गान्दी जी वो जहां जाते हैं जो कहते हैं वही होता है देश में आगे आने वाले दिलों में अपना किसान नेताओं के साथ समन्वे अस्थापित करके पीडित परिवार के मृतक के परिवारों के साथ एक वहतर सामंज़त से बनाया और मामले का पटाशेप कर दिया चोबिस घंटे भी नहीं लगे यानि कि उस्तरप्रदेश सरकार ने बहुत ही त्वरित गज़ते है ली डालने का काम करने जा रहे हैं यह लोग क्या करेंगे वहां जाकर अब जाएं सबको छूट दे दी गई कि पाच-पाच आदमी आई यह जाए यह इन लोगों को दिखिए यह दोहरा चरित्र है कांग्रेस का आज जी ने पढ़िया बोला लेकिन एक शील भूल गए व वहां किसानों को बरबरता से लाठी से मारा गया अनुमानगण में वहां न कोई नेता गया न कोई ट्विटर गया कुछ यह राजै जी बैठे हुगे को ट्विट किया हो गया हूग इन्होंने या राहुल गांधी ने प्रियंका गांधी ने यह कैसा दोहरा मापदंड है जो एक तरफ आप उघ्राली आले सुह है तूरे तरफ आप रवर्ता है है कि यह वे और ऑनका बम जिस वक्त जो सिनेरियों यहां पर देखा जा रहा है इस पूरे प्रक्रण को लेकर संजीर जी जो सियासी जंग यहां पर देखने को मिल रही है आकर सियासत का नया अड़ा क्यों बन गया है लखीम पुर्खिरी आप हमें पताई है कि अभी शाही जी जो कह रहे थे राजस्थान में यदि किसानों को लाठी जंडों से मारा जा रहा है तो लखीम पुर्खिरी में आप गाड़ी चाहा देंगे उसके सरीर पे यह कौन सा तरक है सवाल यह है कि यदि वो गलत था तो यह भी गलत है हम तो सिर्पित्रा कहना चाहा रहे हैं कि आखिर ऐसी क्या परिस्थित्यान पड़ी कि यदि इस तरह की घटना हुई है यह बात तो बिल्कु सही है कि आठ लोगों की जाने गई है और उस्तर प्रदेस सरकार के यह लोग कि यह बात प्रदेस्टर के लोगों मिर्टक के आत्मा के शांति के लिए दो सब्सान अभूती कि आप निकाल लेते बिपक्ष की भुन का होती क्या है आप सद्दा में आप ही है जह भी आप ही करेंगे साइटी भी आफी करेंगे और निर्ने भी तुनाएंगे और अपी त जाने से वहां इस्थितिया बिगड़ी यह इसलिए यह लोग जाना चाहते हैं पहले यह तो तैकर लिए कि उतरपदेश की जंता यह बात समझ नहीं रही है कि वहां कि इस्थितिया खराब हुए इस तरह की इसे हथ्या कहेंगे हम इस तरह के मदर होने के बाद में भी पक्ष जाच हो पाए पादर्शिता जाच में दिखें साइटी की टीम गठित कर दी गई है लेकिन अजे जी आपने अश्विनी जी को सुना होगा साब तो पूर उनका कहना है कि लखीम पूर खीरी में तो किसानों को लेकर हमदर्दी है लेकिन राजिस्थान में जो हो रहा है जह पूर दिया गया आप तो आप तो अब एक साथ मल कर जा सकते हैं आशिमा जी प्रिंका गांधी वार्डरा जी जो गई है उसतरपर्देश में जी उनका दाइत हुआ है एक कुशल विपर्श का दाइत हुआ है क्या आशिमा जी हमें पूछने का अधिकार नहीं है और जहां तो भाते जिनता पाटी लगाती है और जहां तक इन्होंने अभी राजस्तान की बात की और इन्होंने उत्रपरदेश की बात की क्या यह सविकार करते हैं अगर किसी राज़े में कोई घटना घटी है यह इस परकार से जान के अपनी गाड़े नीचे किसानों को रों यह सभिकार करतें इस बात को बात ही है आश्मा जी हमें समझना होगा हमें समझना होगा जर्टी पुत का यह हाल क्यों है यह काले कनुन वापिस पर नहीं होते हैं अगर जो लगे लेकर हो रहा है वह आकर क्या हो रहा है ठीक है अश्वनी जी मैं आप पास आऊंगी विपक्ष जाच होनी चाहिए राहुल गांधी ने भी इस आपतोर पर काया कि जब तक विपक्ष दवाव नहीं बनाता तब तक एक्शन नहीं होता हात्रस मामले में भी यही हुआ विपक्ष ने भूमिका निबाई और उसके बाद एक्शन देखने को मिला आप इस बास से कि लंबा चड़ाया एक बहुत पढ़िया कि हनुमानगर में होगा तो आप लोगी यह करेंगे तो यह कारिकरम होता है अरे भाई आपका प्रेशर आप तो थे केरल गूम रहे थे परियंका जी परेटर पर आई थी उसके पहले वहाँ पर परसासन के साथ मिलकर 20 गंटे के अंदर मावले को सुल्या लिया गया मिर्थक के परिवारों को जो उनकी माँए थी वो मान ली गई नयाइक जाज की aux ky make the उनकी थी आने की माँगी उनको मौझा चाहूंगा असी माजी बड़े सम्मान के सात्व कि अगर पूरे देश में यह लाथी चलवा रहे है किसानों के उपर और यहां पर जो है घड्याली आसू बहा रहे हैं तो यह इनका कि यह कुछ भी कह सकते हैं लेकिन हमारा विपक्ष का डाय तुवे है पुछल विपक्ष वह होता है जब कोई ऐसी घटना घटे पहली बार पुछने का अधिकार है हमारे जाने का अधिकार है और जिस परकार से प्रिंगा गांदी जी को बिना नौटिस के बिना वारेंट के अधिकार है यह वह था जिए यह लोग्तन्त की हत्या है कहीं नकी आजिमा भारत सविधान से चलता है सविधान से ओपर नहीं है शरकार यह इन्होंने सविधान के पन्ने फार दी है जो इनने बातना नहीं चाहिए पाबा भीम रव अमेर्ट की देख रहे होंगे तो इन्ता पाटिकर कर रही है जो रिखेता है सविधान के तो जहां तक लोग्तन्त की बाता आशिमा हमारा पूछने का अधिकार है कि आजमी की कीमत इन्होंने की पीछी क्या वज़ा हो सकते है जे जी और क्योंकि माहुल बगारने का हवाला यहां पर दिया जारा इस पर आप क्या कहींगे बिल्कुल नहीं आश्मा जी हम इने बिल्कुल महावली बिगड़ा हम आतरफ भी ते हमें वहावी रोका गया जहाँ जहां अच्छा यह बताएं कि विपर्ग की आवाज क्यों दबाए जा रही है यह सियासत नहीं है यह गंदी सियासत है विपर्ग सियसान में अगर हमारा प्रेशर ना होता तो यह जल्दी से नतीजे भी नहीं आते और जहां तक अश्मी चाहिजी मेरे मित्र हैं इन्होंने का जी हमने मौज़ा दिया अरे आदमें की कीमत 45.000 रुपे क्या कर चाहते हो अरे मत मारो किसानों को मत मारो किसान आपको माफ करने वाले नहीं आपकी तरफे हागे आपकी वाले लाड किसानों का मौबला करो किसानों को मारो और जमानत जिर्दा करो क्या विलकुआ ापक्सवन्य जी जिस तरह से लुगतंत्र का इनए जा रहे हैं जा रहा है कि लेंड़ अधे धज्या ओंका विपक्ष का निभाई जा रही तरव से पिर उनको क्यों रोका गया क्या वाकई कहीं कोई चूक हुई है कि विपक्ष को मौका मिल गया है आप लोगों की तरव से लोक तंत्र की हथ्या उस दिन हुई थी जब एक हत्तर में ला गंगों में मारे गए थे उस दिन होई थी जब 84 में सिखो को मारा गया कांग्रेश की दिन करती आटमा संभिधान की सिद्धान की अगए इसको न दे कांग्रेस दुहाई देते हुए अच्छी नहीं लगती इसका दोहरा चरित्र है संसद में सत्र चल रहा है किसानों के बिल पर बोलना है लेकिन इनके फुर्वराश्ट्री अध्यक्ष ट्रैक्टर लेकर बाहर आते हैं और अंदर चर्चा नहीं करते हैं लेकिन उ सदन में पहुँचकर विल का समर्थन करते हैं यह इनका दोहरा पन यह इनका दोहरा चरित्र कांग्रेस लोक संद्र की बात न करें हम चाहते हैं कि कांग्रेस ऐक राश्टी पार्टी है 135 साल कुरानी पार्टी यह भले 70 बार 80 बार टूट हूए है उतको नहीं कहना चाहता ह लेकिन उसके बावजूद लोग तंत्र के ये लोग हत्या सफस्तर में कर चुके हैं मरजिंसी लगाकर देश में और ये आज लोग तंत्र की बात न करें उत्तर प्रदेश सरकार ने लखीमपुर के जितने भी मिर्दक से दुखत था इसकी घटना ऐसी घटना नहीं होनी चाह लेकिन उस पर मरहम हम लगा सकते हैं लोगों ने कभी ये नहीं का लिंचिंग में जो हमारे करता मारे गए उसका नाम अभी दोनों भाई हमारे बैटे हैं नहीं लिया इन लोगों ने आज़े जी जल्दी से आप अपरी बात रिके क्योंकि समय की कमी है संजीव जी के पास दो करů ना चाहेंगे मैं आगा कि यहां नहीं जाएंगे आप जानेगे जाने की बाद कर रहे थे आपकी पार्टी कि जो कि आप बात करेंगे उस दायत में क्या भूमिका आप लोगों की रहेगी? क्योंकि माहुल विगाडने की बाद बार-बार सामने आ रही है अगर ऐसा होता है तो उसकी जिम्यदारी उसकी जवाब दे ही किस की? आश्मा जी, हम बड़ी इमानदारी से हुशल विपस की भूमी का निभा रहे हैं और प्रियंका गांडी जी, राउर गांडी जी जो हमारी शीष नेता हैं जहां तक हमें अनुमती मिली हैं हम दन्यवाद करते हैं तरकारगा कि हमें अनुमती दी और हम बिल्कुल किसानों से करेंगे हम किसानों के साथ कंदित से कंदा मिला के सब्सक्राइब धर्ति पुत के साथ हैं हम अंधाता के साथ है किया हम इनकी तरह नहीं है कि एक मंत्री जो गेंदिनी ग्रेय राज्य मंत्री हैं इस परकार से बढ़काव भाशन दिया वो उसका नतीजा है आशिमा कही न कही न कही तार जुने मिलेंगे जब आइसाइटी जाज कर रही है इस तार सामने आएंगे कि उसका वेट इंतजार कही न कही करना चाहिए संजीर जी आखि मैं आपके आपके आखा आँगे कि क्या कहना चाहते है विपक्षो सबकरास्ता लगिमपूर की जा रहा है आखे सब क्यों जाना चाहते हैं लगिमपूर कि किसानों के लिए कॉंगरिस पार्टी ने क्या किया या भारती जंता पार्टी ने क्या किया यह देश की जंता जानती है वह अपना फैसला लेगी महतुपूर उससे भी ज्यादा यह है कि हम लोग जिस घटना के बारे में बात कर रहे हैं सत्ता पक्ष के उपर आरोप है क कि उनके तरफ से गाड़ी चड़ा करके चार किसानों की जान ले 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 गई और उसके बाद में जो दंगे भढ़के वहां पे जो शितिया पैदा हुई उससे कुछ सत्ता पक्ष के लोगों की भी जाने गई है महतुपुन यही है और हम लोग शर्चाइसी पर बात कर रह कर दाए पैवारे लिंग दाए यह का ऊंतो प्रादेश की जानने का लिए आपको जानने का अधिकार है और परी जिम्मेदारी है पारदर्शित वढर ने के लिए तो क्या उन पर नहीं चोड़ देना चाहिए अब यह वक्त आएगा तो जांकुत हो anybody can see a Storm जब इस तरह के सवाल खड़े होते हैं, तो सीधे तोर पर प्रशासन पर, SIT पर सवाल भी खड़े हो जाते हैं, बहुत पर शुक्रिया आप तमाम हेवानों का जुड़ने के लिए इस चर्चा में शामल होने के लिए, तो जाहिर तोर पर आरोप प्रत्यारोप का दौर तो ल आपको सामने आता है, और अब विपाक्ष को जिस तरह से इजाज़त मिली है, तो वहाँ पर वो अपनी दायत की भूमिका को किस तरह से निभाता हैं, इसे की साथ सत्ता की टेम क्रिच्चर में बस अतना ही, आप देखते रही नेटवर्ग्ट है, जय है जैसे अभी आपने बोला, यह राजनेती हो रही है उस समय हम गैर जिम्मेदाराना टिपणी बयान योगी सरकार प्रतिबत है कि सच सामने आएगा और लेकर आएंगे